A very good evening to all of you. सभी प्यारे व्यूअर्स का वेलकम है वाई डी के Editorial क्लास में। मेरा नाम है अमन बहल। आज सुबह का फर्स्ट आर्टिकल The Hindu का हम पढ़ने वाले हैं। Dangerous Conflagration इसका टाइटल है। ये आर्टिकल लिखा हुआ है आसाम और मिजोरम के बीच में हुए रिसेंट झगड़ों पे, जो आपने टीवी में और न्यूज़ में देखे होंगे। अ, सिंपल सा ये आर्टिकल और बहुत ही छोटा सा लिखा हुआ आज का आर्टिकल। पढ़ेंगे उसी अंदाज में जैसे पढ़ते हैं टॉपर्स। हर सेंटेंस को मैं ट्रांसलेट करूंगा और फिर उसकी स्ट्रक्चर, ग्रामर, वोकैबुलरी को अलग से लेकर के आपको बताऊंगा। आज की सारी ग्रामर, सारी वोकैबुलरी, सारी स्ट्रक्चर्स आप अप्लाई करेंगे इस क्विज पे। पहला पूरे मन से पढ़ो, सीखो और लास्ट में पाँच में से पाँच नंबर लेकर के आओ इस क्विज में। यही आपका मोटिव होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, है ना। शुरू करें। सॉल्यूशंस आपको लास्ट में मिल जाएंगे इस क्विज के। चलिए आइए कुछ नया सीखते हैं। कह रहे Dangerous Conflagration. डेंजरस तो आप जानते ही हैं, खतरनाक। इसको पेरिलस भी बोलते हैं, पेरिलस। आज लिखना भूल गए इस वर्ड का दूसरा मीनिंग पेरिलस। कन्फ्लैग्रेशन का मतलब होता है एक ऐसी आग जो अनकंट्रोलेबल हो, जिसको आप अब कंट्रोल ना कर पाएँ, सबको जला करके खाक कर दे। कह रहा है बहुत ही डेंजरस और अनकंट्रोलेबल आग हम देख रहे हैं, अग्नि देख रहे हैं। और कहाँ पे? On Assam Mizoram border clash. Assam और मिजोरम के बीच में होने वाले बॉर्डर के क्लैशेस में, बॉर्डर पे होने वाले झगड़ों पे। तो कह रहे हैं ये झगड़े जो है ना डेंजरस तरीके से और आग की तरह फैल रहे हैं, अब इनको कंट्रोल नहीं किया जा सकता। चलिए देखते हैं क्यों नहीं किया जा सकता कंट्रोल। कन्फ्लैग्रेशन वर्ड को नोट कर लेना, अनकंट्रोलेबल फायर को बोलते हैं। इस वर्ड को भी मैं डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूंगा। चलिए, कह रहा the clash between Assam and Mizoram police forces was clearly avoidable. कह रहे जो क्लैशेज है ना, जो झगड़े हैं, किस किस के बीच? आसाम और मिजोरम की पुलिस फोर्सेस के बीच। कह रहे ये जो झगड़ा था ये क्लियरली, बड़ा क्लियरली था, साफ साफ था, अवॉइडेबल, जिससे बचा जा सकता था। तो ज़रूरी नहीं है इसी झगड़े को करने के बाद ही बॉर्डर का सोल्यूशन निकलेगा, इसके बिना भी सोल्यूशन निकल सकता है, है ना। क्लैश सब्जेक्ट है, वॉज आपकी वर्ब है, लिंक वर्ब है। सब्जेक्ट आपको इसी तरीके से ब्लू और पिंक कलर में मिलेंगे हर सेंटेंस के। सब्जेक्ट वो पकड़ने से आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत तेज़ी से डेवलप होती है। इस एक्सरसाइज को मेरे साथ करते जाएं, है ना। हर सेंटेंस में आपको ऐसे मिलेगा। चलिए, बहुत सिंपल आर्टिकल आज का, फटाफट से मैं आपको सारी वोकेबलरी दे देता हूँ। जस्ट अ मिनट, ये हमारी वोकेबलरी शीट है, आप इसको टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हो और वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी रखी है। पिछले सारे वर्ड्स आपको इस शीट में डिटेल में मिल जाएंगे। आज के आर्टिकल में जो एडवांस वर्ड यूज हुए हैं ना, वो चार ही हैं, कॉन्फ्लैग्रेशन, डॉर्मेंट, बोनमी और कंडोन। इन चारों वर्ड्स को आप जो है आर्टिकल में बार-बार देखोगे।
देखिए कन्फ्लैग्रेशन मैंने आपको बताया, लार्ज अनकंट्रोलेबल फायर, एक ऐसी सिचुएशन जिसको कंट्रोल ना किया जा सके उसको भी कन्फ्लैग्रेशन बोल दें, और वैसे कहीं आग लग जाए उसको भी कन्फ्लैग्रेशन बोल दें, जो आग आप जो है कंट्रोल ना कर पा रहे हो। जैसे many people died in a multi storey building conflagration in Surat. बहुत सारे लोग मर गए एक बहुमंजिला इमारत में लगने वाली अनकंट्रोलेबल आग से सूरत के अंदर। तो अगर आग लग रही हो तब भी कन्फ्लैग्रेशन बोलना है, और अगर कोई सिचुएशन ऐसी हो जो आग के जैसे हो, है ना, कंट्रोल से बाहर हो रही हो, जैसे मिजोरम असम के बीच का जो है बॉर्डर का जो क्लैश है, उसको भी कन्फ्लैग्रेशन बोलना है। हेल फायर बोल दो, इन्फर्नो बोल दो, वाइल्ड फायर बोल दो, कन्फ्लैग्रेशन के सिनोनिम्स हैं। अगला वर्ड है हमारा डोरमेंट। आपने डोरमेंट वोल्केनो सुने होंगे। डोरमेंट का मतलब होता है सुषुप्त, असलीप, इनएक्टिव, जो आज की डेट में ऑपरेशनल नहीं है वो कहलाएगा डोरमेंट, है ना। डोरमेंट वोल्केनोज वो हैं सुषुप्त ज्वालामुखी जो बहुत सालों से फटे नहीं है। तो वहाँ से इस वर्ड को कनेक्ट कर लेना। The virus remains dormant until it finds a new host. ये वायरस जो है बना रहता है डोरमेंट, बना रहता है असलीप, बना रहता है सुषुप्त, जब तक इसको नया होस्ट ना मिल जाए। समझ गए ना, सोया रहता है, जैसे इसको होस्ट मिलेगा ये जग जाएगा और अपने आप को रेप्लिकेट करेगा। इनऑपरेटिव बोल दें इसको, इसका नाउन फॉर्म होता है डोरमेंसी, किसी चीज़ के सुषुप्त होने की अवस्था कहलाती है डोरमेंसी, है ना। अगला वर्ड है बोनमी, ये बहुत अच्छा वर्ड है, इसको आप बहुत बार देखोगे खास करके पॉलिटिकल आर्टिकल्स में। बोनमी का मतलब होता है आपस की खुश मिजाजी, दो लोगों के बीच का प्यार मोहब्बत, और कैसा वाला, खुश मिजाजी वाला, समझ गए ना, दोस्ताना, दोस्तानी भरा। इसको आप एमिकेबिलिटी बोल सकते हैं, एग्रीबलनेस बोल सकते हैं, और एक अच्छा वर्ड है इसके लिए जीनियलिटी, आपस की खुश मिजाजी के लिए, दोस्ती के लिए वर्ड है geniality. There was a casual bonhomie between the G seven leaders during the summit. एक कैजुअल सी बोनमी थी, एक कैजुअल सी खुश मिजाजी थी लीडर्स के बीच में, किसके दौरान, जी सेवन की समिट के दौरान। समझ गए ना। इसको बोन होमी ना बोलें, अगर आपको हिंदी मीडियम को तो ऐसे ही बोलना आएगा आपको बोन होमी, है ना, इसको बोला जाता है बोनमी। लास्ट वर्ड है आज हमारा कंडोन। इसको कॉन्डन ना बोलें, कंडोन। कंडोन का मतलब होता है एक गलत चीज़ को इग्नोर करना। अब आपके सामने हो रही है कोई चीज़ पर आप उसको इग्नोर कर रहे हो क्योंकि करने वाला जो है वो आपका ही है, है ना, आपके घर का ही है, या वो चीज़ जो है उससे आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं है, चाहे वो कितनी भी गलत हो। तो इस काम को कहते हैं कंडोन करना, गलत चीज़ को भी नज़रअंदाज कर देना। No democratic state can condone the use of violence. कोई भी गणतांत्रिक स्टेट जो है, जनतांत्रिक स्टेट जो है, डेमोक्रेटिक स्टेट जो है, वो कंडोन नहीं करेगी, नज़रअंदाज नहीं करेगी वायलेंस के इस्तेमाल को। इसको डिसरिगार्ड बोल सकते हैं, और इसकी एक सिनोनिमल, सिनोनिमस ईडियम होती है to turn a blind eye to something. किसी चीज़ की तरफ आई को ब्लाइंड कर लेना, किसी चीज़ को देख करके भी अनदेखा कर देना। कंडोनेशन इसकी नाउन फॉर्म है। चार ही वर्ड्स हैं, रिवाइज करना, फटाफट बढ़ते हैं आर्टिकल के। एक समरी मैं आपको दे देता हूँ किस बारे में लिखा हुआ है, उससे पहले ऐड करूँगा।
आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो इंडिया के, जितना ज़रूरी उसके कॉन्सेप्ट सीखना है उतना ही ज़रूरी है लास्ट मोमेंट पे उसके एग्जाम्स को देना, मॉक टेस्ट को। और मॉक टेस्ट के अंदर टेस्टबुक भारत का लीडिंग ब्रांड है। फॉर एग्जाम्पल आप देख पा रहे होंगे, चाहे एसएससी हो, चाहे बैंक्स हो, चाहे यूपीएससी हो, चाहे डिफेंस हो, हर एग्जाम के हज़ारों मॉक टेस्ट आपको मिलते हैं एक सिंगल पैकेज के अंदर। अब ये सत्रह हज़ार मॉक टेस्ट का पूरा पैकेज जो है आपको मिलता है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में एक साल के लिए और थ्री नाइन्टी नाइन में टू ईयर्स के लिए। और ध्यान रखें, जब आप बाय करें ना तो Y E T ten coupon code लगा लेना, टेन परसेंट एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। बाइंग लिंक को मैं डाल रहा हूँ कमेंट सेक्शन में, फर्स्ट कमेंट में पिंड है, आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। समरी बहुत सीधी सी है। असम और मिजोरम दो स्टेट्स हैं इंडिया की, आप जानते हैं। इनके बीच में बॉर्डर का इश्यू चल रहा है बहुत पुराना। ये इश्यू तूल पकड़ गया दो दिन पहले, जब असम और मिजोरम के पुलिस वाले आमने सामने हो गए और गोलियां चलने लगी। इन गोलियों में डेथ हुई असम के कई सारे पुलिस वालों की। हमारा आर्टिकल क्या कह रहा है? कह रहा है इंडिया की दो स्टेट्स आपस में लड़ रही हैं, इससे ज़्यादा अनफॉर्चुनेट बात एक डेमोक्रेसी के लिए हो ही नहीं सकती। अब ये सजेशंस दे रहा है, कुछ सजेशंस क्या है? असम और मिजोरम दोनों में ही एनडीए की सरकार है, आपसी खुश मिजाजी के साथ में इस मामले को सुलझाया जा सकता था, लेकिन फिर भी गोलियां चली, बहुत गलत बात। दूसरी चीज़, ये मामला सेंटर को, होम मिनिस्ट्री को अपने हाथों में लेना चाहिए, अभी भी ले, ले लेना चाहिए जल्दी से जल्दी, क्योंकि होम मिनिस्ट्री के बीच बचाव से ही इस मामले को सुलझाया जा सकेगा लंबे वक्त में। गोलियां चल के कोई सोल्यूशन नहीं है, बहुत ही गलत काम हुआ, समझ गए ना। बस यही आज इसकी समरी है, गोलियां नहीं चलनी चाहिए थी। आज की टोन है अपोलोजेटिक और रेट्रोस्पेक्टिव। मैं आपको समझा देता हूँ कैसे पकड़ी जाती है। जब जब आपको आर्टिकल को पढ़ के ऐसा लगे कि किसी चीज़ का पछतावा है, जैसे आपको यहाँ देख के लगेगा कि क्लैशेज जो हैं अवॉइडेबल थे, इनको रोका जा सकता था, तो पछतावे वाली जब जब आपको बातचीत लगे किसी आर्टिकल में, तब लेंगे अपोलोजेटिक टोन को, ये पछतावा ही बताती है। दूसरा, जब जब आपको ऐसा भी लगे कि कोई आर्टिकल जो है अपने गिरेबान में झांकने की कोशिश कर रहा है पास्ट में, अगर आप अपने रेट्रोस्पेक्ट करोगे, पास्ट को देखोगे, तब भी रेट्रोस्पेक्टिव टोन को आप यूज़ करते हैं, पास्ट में देखना, अपने गिरेबान में झांकना, ठीक है। अ, इसी डिस्क्रिप्टिव के ऊपर एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, इसी समरी के ऊपर। क्वेश्चन थोड़ा अजीब है आज का। अगर आप आसाम या मिजोरम दोनों में से किसी भी स्टेट के सीएम होते तो इस मामले को किस तरीके से सुलझाते? तीन सेंटेंस में इसका आंसर करना है। बहुत ही अच्छी सिचुएशन दे रहा हूँ मैं आपको। आसाम या मिजोरम के सीएम होते किस तरीके से इस जो है, आ, पूरे मामले को आप डील करते, है ना। फर्स्ट कमेंट में मेरा आंसर भी मिलेगा आपको, अपना डिस्क्रिप्टिव भी लिखना शुरू करो, तीन सेंटेंस रोज, है ना। कह following a dangerous and avoidable escalation of an otherwise dormant border dispute, five policemen and a civilian from Assam were killed in the Mizo border town of Vairengte, है ना। इसका पूरा नाम मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ ठीक से।
In clashes between police from the state and their counterparts in Mizoram on Monday. कह रहे बाद में फॉलोइंग, फॉलोइंग का मतलब बाद में, अभी इस पर ग्रामर रूल आपको करवाऊंगा मैं। कह रहे फॉलोइंग बाद में एक बहुत ही खतरनाक और अवॉइडेबल एस्केलेशन के, एस्केलेशन का मतलब होता है चीज़ों का इंटेंसिफाई होना, चीज़ों का एस्केलेट होना, ऊपर आना। कह रहा बहुत ही खतरनाक और रादर अवॉइडेबल एस्केलेशन के बाद में, एस्केलेशन था एक डॉर्मेंट बॉर्डर डिस्प्यूट का, ऐसा बॉर्डर डिस्प्यूट जो कि अभी तक इनएक्टिव था, जिसके ऊपर झगड़े होने बंद हो चुके हैं, है ना। कह रहा है इसके बाद में हुआ क्या, पांच पुलिस वाले और एक सिविलियन जो है आसाम के, वो मारे गए मिजो बॉर्डर टाउन में। टाउन का नाम है ये। क्लैशेस के अंदर झगड़ों के बीच में, और किस किस के बीच, पुलिस के बीच में इन दोनों स्टेट के और उनके काउंटर पार्ट जो है मिजोरम के अंदर, मतलब यहाँ आसाम की स्टेट की पुलिस और मिजोरम की पुलिस, मंडे को, सोमवार को। सिंपल सेंटेंस है। कह रहा बाद में एक डेंजरस और अवॉइडेबल एस्केलेशन के जो बॉर्डर डिस्प्यूट के ऊपर था, जो अभी तक सुषुप्त था, डॉर्मेंट था, पांच पुलिस वाले और एक सिविलियन आसाम के मारे गए इस शहर के अंदर मिजोरम के। उन क्लैशेस के बीच में जो हुए हैं आसाम की पुलिस, द स्टेट की पुलिस और उनके काउंटर पार्ट में, काउंटर पार्ट मतलब उनके समकक्ष जो मिजोरम में है, मिजोरम की पुलिस, इन दोनों के बीच सोमवार को। अब आओ सेंटेंस में देखने वाली चीज़ें, पुलिसमैन और सिविलियन की वर्ब है वर किल्ड पैसिव वॉइस में, पैसिव वॉइस में इनको मारा गया है, इनके ऊपर काम हुआ, इसलिए बी फैमिली की वर्ब और वी थ्री को यूज़ किया है। डॉर्मेंट आप जानते हैं, काउंटर पार्ट का मतलब होता है आपका समकक्ष। जैसे इंडिया, इंडियन पीएम का काउंटर पार्ट पा-, पाकिस्तान में है, जैसे इंडिया में जो है अपने पीएम है, अ, मोदी साहब, पाकिस्तान में इमरान खान साहब, तो मोदी और इमरान खान जो है एक दूसरे के काउंटर पार्ट हैं, समझ गए ना, समकक्ष, एक ही तरह के, अ, एक ही तरह के डेजिग्नेशन पे दो अलग अलग जगह पे बैठे हुए लोग, है ना। अब देखो इस वर्ड को, फॉलोइंग को ध्यान से समझना, कभी-कभी आप देखोगे फॉलोइंग, कभी-कभी देखोगे फॉलोड बाय, दोनों में फ़र्क क्या होता है हिंदी में भी बता देता हूँ और इंग्लिश में भी। फॉलोइंग का मतलब है कमिंग आफ्टर, बाद में, और फॉलोड बाय का मतलब है लीडिंग, पहले। याद रखना बहुत ही आसान है। फॉलोड बाय का मतलब यही है आपको फॉलो किया जा रहा है किसी के द्वारा, बाय के बाद में आप लिखेंगे कौन आपको फॉलो कर रहा है। अगर आपको कोई फॉलो कर रहा है तो आप पहले आ रहे हो, है ना, आप लीड कर रहे हो उसको। और फॉलोइंग का मतलब यही है किसी को आप फॉलो कर रहे हैं, आप किसी के बाद में आ रहे हैं, आप बाद वाले हैं, आपसे पहले कोई ऑलरेडी खड़ा है। अब इसको यूज करके मैं आपको दिखाता हूँ। फॉलोइंग या followed by an injury he took retirement from army. एक इंजरी के बाद में उसने आर्मी से रिटायरमेंट ली, एक इंजरी के बाद में उसने आर्मी से रिटायरमेंट ली। बाद में के लिए हमें यूज़ करना है फॉलोइंग को, आप यहाँ पे यूज़ करेंगे फॉलोड बाय को निकाल के फॉलोइंग एन इंजरी। फॉलोइंग को सीधे सीधे आप आफ्टर लिख देंगे तो और आसानी से आप समझ पाएंगे, ठीक है। After an injury he took retirement from army. अगर यहाँ पे आप फॉलोड बाय लिख देते तो उसका मतलब क्या होता, पहले इसने रिटायरमेंट ली, पहले इसने रिटायरमेंट ली और फिर इसकी इंजरी हुई, समझ रहे हो ना, उल्टी बात हो जाती। पहले इसने रिटायरमेंट ली फिर इसकी इंजरी हुई। हम कह रहे हैं पहले इसकी इंजरी हुई है, इंजरी की वजह से इसने एक रिटायरमेंट को लिया है। और सेंटेंस बनाएंगे, Usain Bolt finish the race first following या फॉलोड बाय टाइसन गे।
यूसेन बोल्ट ने रेस को फिनिश किया, नंबर एक जो है पायदान पे, फिनिश द रेस फर्स्ट। अब देखो टाइसन गे जो है इसके पीछे पीछे आ रहा था। यूसेन बोल्ट नंबर एक, टाइसन गे नंबर दो। यूसेन बोल्ट लीडिंग है, टाइसन गे जो है फॉलोइंग है। टाइसन गे फॉलोड बाय होगा, यहाँ पे लिखेंगे आप, क्यों लिखेंगे? क्योंकि यूसेन बोल्ट जो है वो पहले आया है, टाइसन गे बाद में आया है। फॉलोड बाय के बाद में आप उसी को लिखें जो फॉलो कर रहा हो, जो बाद में आ रहा हो। मान लो अगर मैं यहाँ फॉलोइंग लिख देता तो इसका मतलब पता क्या होता? यूसेन बोल्ट का पहला स्थान था लेकिन वो टाइसन गे से पीछे था। अरे पहला स्थान भी था और टाइसन गे से पीछे भी था, तो ये पॉसिबल नहीं है ना, तो फॉलोइंग यहाँ पे नहीं आ सकता। एक सेंटेंस और बनाओ, फॉलोइंग या followed by the riots army was deployed. Riots के बाद में, दंगों के बाद में आर्मी को डिप्लॉय किया गया। दंगों से पहले आर्मी क्यों लगाएंगे, दंगों के बाद ही लगाएंगे ना, तो बाद में के लिए यूज करते हैं अपने फॉलोइंग, तो फॉलोड बाय को यहाँ पे यूज नहीं कर सकता। फॉलोइंग द राइट्स या after the riots army was deployed. A subject is followed या following by a main verb. एक सब्जेक्ट जो है वो फॉलोड बाय होता है, उसके पीछे पीछे आती है मेन वर्ब, उसके पीछे पीछे आती है। सब्जेक्ट किसी को फॉलो नहीं करता है, सब्जेक्ट के बाद में वर्ब आती है। अगर सब्जेक्ट किसी को फॉलो नहीं करता है तो यहाँ लिखे subject is followed by a main verb. इस तरीके से आपको दोनों में फर्क करना है। ये आफ्टर वाली आप ट्रिक याद रखो, इससे एक सेकंड में पकड़ लोगे फॉलोइंग आएगा या फॉलोड बाय आएगा। चलिए आज के क्विज में यूज हो गया कॉन्सेप्ट, मैं आपको कई बार करवाऊंगा ताकि आप जितना हो सके ना इसको ट्राई करो, अ, अपने आप को प्रैक्टिस करवाओ इस कॉन्सेप्ट की। कह रहा है the sequence of events beginning in October 2020 suggest that what began as skirmishes between residents close to the disputed border between Assam's Cachar and Mizoram's Kolasib districts have snowballed into a violent confrontation between police and residents. अब बता रहा है इन झगड़ों की हिस्ट्री क्या है। कह रहे जो सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स है ना, जो सारी घटनाओं का एक क्रम है, सीक्वेंस है, और घटना ये सीक्वेंस शुरू कब हुआ था? अक्टूबर 2020 में, पिछले साल। कह रहे ये पूरा क्रम सजेस्ट करता है, ऐसा इशारा करता है दैट वो ये कि जो चीज़ शुरू हुई थी व्हाट बिगेन, और कैसे, झड़प के तौर पे, स्कर्मिश के तौर पे, किसके बीच में, वहाँ के लोगों के बीच में, और कौन से लोग जो क्लोज टू हैं, जो नज़दीक रहते हैं डिस्प्यूटेड बॉर्डर के, और किस किस के बीच, आसाम के काचर और मिजोरम के कोलासिब डिस्ट्रिक्ट के बीच। कह रहा है सीक्वेंस ऑफ इवेंट, ये पूरा का पूरा जो घटना 2020 से शुरू हुई है, ये यही सजेस्ट करती है कि जो घटना इस तरीके से शुरू हुई थी वो स्नोबॉल कर चुकी है, वो बड़ी हो चुकी है, एस्केलेट हो चुकी है, इंटेंसिफाई हो चुकी है, एक बहुत ही वायलेंट, बहुत ही हिंसक कन्फ्रंटेशन में, झगड़े के अंदर पुलिस और रेसिडेंट्स के बीच। समझ गए ना? तो पहले हुई थी लोगों के बीच की एक छोटी मोटी झड़प, और वो झड़प बढ़ गई, पुलिस वालों के बीच में आ गई और पुलिस वालों ने गोलियां चलानी शुरू कर दी। ये बताता है सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स। अब देखने वाली चीजें, सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स की वर्ब है सजेस्ट, वर्ड की वर्ब है बिगिन। ये वर्ड बिगिन वाला पूरा क्लोज है, इसकी वर्ब है हैज नो फॉल्ट।
जो चीज़ शुरू हुई थी इस तरीके से वो स्नोबॉल कर चुकी है। ये पूरे क्लोज ने वर्ब ली हुई है अपनी सिंगुलर हैज स्नोबॉल्ड। कन्फ्रंटेशन का मतलब होता है झगड़ा, एनकाउंटर बोलते हैं आप इसको। बिगिनिंग यहाँ पे एडजेक्टिव है, वो सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स जो बिगिन हुआ था अक्टूबर 2020 में। रेसिडेंट्स के लिए क्लोज टू नाम का एडजेक्टिव आया है, वो रेसिडेंट्स जो बा, जो बाजू में रहते हैं, क्लोज में रहते हैं। स्कर्मिश का मतलब होता है झड़प, है ना, इसको फाइट बोल दो, ब्रॉल बोल दो, ऑल्टरकेशन बोल दो। ऑल्टरकेशन एक एडवांस वर्ड है, इसका मतलब होता है कहा सुनी, आपसी बहस। आगे बढ़े, स्नोबॉल का मतलब होता है चीज़ों का इंटेंसिफाई हो जाना। ये एक गेम होता है जिसमें आप स्नो की बॉल को एक दूसरे पे फेंकते हो, जैसे जैसे वो स्नो की बॉल को एक दूसरे पे आप फेंकोगे ना, वो बड़ी होती जाएगी। स्नो बॉल का मतलब ये होता है किसी चीज़ का अचानक से बहुत बड़ा आकार ले लेना। कह रहा the events point to a failure of constitutional machinery empowered to de-escalate tensions at the border. कह रहे ये घटनाएं पॉइंट टू करती है, इशारा करती हैं नाकामयाबी की तरफ संवैधानिक ढांचे की, कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी के, और वो कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी जो एम्पावर्ड है, जिसको ताकत मिली हुई है डी एस्केलेट करने की, नरम बनाने की टेंशंस को बॉर्डर के ऊपर। तो संवैधानिक ढांचा फेल हुआ, इसी वजह से इस तरह के इवेंट्स ने अंजाम दिया गया। इवेंट्स की वर्ब है point to, singular plural subject plural verb, पीछे एस नहीं आ रहा है पॉइंट के। मशीनरी के लिए एम्पावर्ड नाम का एडजेक्टिव आया है, वो मशीनरी कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी जिसको ताकत मिली हुई है, जो एम्पावर्ड है। कह रहा the presence of central paramilitary forces should have helped maintain the peace but it is curiously not the case. कह रहे जो प्रेजेंस है, जो मौजूदगी है सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस की, सीआरपीएफ की, कह रहे इस मौजूदगी ने हेल्प करना चाहिए था मेंटेन करने में पीस को। इस मौजूदगी ने, प्रेजेंस ने मदद करनी चाहिए थी शांति को कायम करने में। कह रहे लेकिन ये क्यूरियसली ऐसा केस बिल्कुल भी नहीं है, बड़ी ही क्यूरियोसिटी की बात है, सीआरपीएफ वाले भी शांति को कायम नहीं कर पाए। समझ गए? प्रेजेंस की वर्ब है शुड हैव हेल्प्ड, इट की वर्ब है इज, हेल्प के बाद में आप बेयर इन्फिनेटिव लिखें चाहे टू इन्फिनेटिव लिखें, हेल्प्ड टू मेंटेन भी ठीक होता और हेल्प्ड मेंटेन ये भी बिल्कुल ठीक है। अब मैं एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आपके साथ डिस्कस करूंगा यहाँ पे, आ, इसको बोलते हैं लॉस्ट अपॉर्चुनिटी की स्ट्रक्चर। मॉडल वर्ब, जैसे यहाँ पे शुड आई हुई है, कुड आ सकती है, वुड आ सकती है, है ना। मॉडल वर्ब के बाद में हैज, हैव और हैड, इनमें से आपको एक चूज करना है और फिर आएगी वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब देखो ये मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ, हैज, हैव और हैड, इनमें से एक चूज करना है। आप देखोगे हमेशा हैव ही आता है मॉडल के बाद, हैज और हैड आप कभी भी लगाए ही नहीं सकते हो क्योंकि हैव फैमिली का बेयर इन्फिनेटिव हैव ही है। मॉडल की खासियत आपको पता है, इसके बाद में हमेशा बेयर इन्फिनेटिव आता है, तो कभी भी हैज और हैड को आप नहीं देखोगे। तो इस चीज़ को हमेशा याद रखना है, ठीक है। तो स्ट्रक्चर होती है मॉडल प्लस हैव प्लस में वी थ्री। ये स्ट्रक्चर बताती है लॉस्ट अपॉर्चुनिटी को, ऐसा हो सकता था, ऐसा होना चाहिए था, समझ गए ना, हुआ नहीं है, कोई काम है जो होना चाहिए था पर हो नहीं पाया, आप उस अपॉर्चुनिटी को मिस कर रहे हो। ये स्ट्रक्चर का यही काम है बताने का। जैसे I should have worked hard, I should have worked hard, मुझे हार्डवर्क करना चाहिए था। अक्सर ये सेंटेंस तब सुनोगे जब आप फेलियर को सामना करते हो, आपको किसी चीज़ में फेलियर नाकामयाबी मिलती है, तब आप अपने आप से बोलते हो I should have worked hard. समझ गए ना? ये स्ट्रक्चर का मैं आपको कॉन्टेक्स्ट समझा रहा हूँ कैसे यूज करना है। अब इसके ऊपर जो सेंटेंस बनते हैं जिन पे गलतियां होती हैं ध्यान से समझो। दे माइट हैव सक्सीड, वो सक्सीड कर सकते थे, वो कामयाब हो सकते थे। दे माइट हैव सक्सीड। अब ध्यान क्या करना है, हैव के बाद में लगानी है वी थ्री। सक्सीड एक ऐसी वर्ब है जिसको आपको देख के लगता है वी थ्री होगी, लेकिन ये वी वन है, सक्सीडेड इसकी वी थ्री है। तो they might have succeeded, structure यही रहेगी। कुड लगा लो, शुड लगा लो, वुड लगा लो, माइट लगा लो, मॉडल की कोई सी भी लगा ले, और पर बाद में लगेगा हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, हैव प्लस में सक्सीडेड। वैसे we could had won the lottery, हम लॉटरी को जीत सकते थे। We could had won the lottery, आपको लगेगा यहाँ हैड ठीक है, लेकिन मॉडल के बाद में हैव आता है, हैड कभी भी नहीं आता। तो इस तरह के इस पे क्वेश्चंस बनेंगे। मॉडल के बाद में हैव लगाना है और बाद में वी थ्री लगानी है। चलो आगे बढ़ेंगे। आज के क्विज में थोड़ा सा मैं आपको कंफ्यूज करूंगा इसी स्ट्रक्चर को लेकर के। कह रहा है besides Assam and Mizoram are governed by BJP and its ally the Mizo National Front respectively and are part of North Eastern Democratic Alliance of which the Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma is a founder convener. कह रहे इसी के साथ साथ एडिशनली बिसाइड्स दोनों ही जो स्टेट्स है ना, असम और मिजोरम, ये गवर्न होती हैं पैसिव वॉइस में, इन पर राज किया जाता है, एक तो बीजेपी के द्वारा और इसके एक अलाय दोस्त के द्वारा। असम में बीजेपी, मिजोरम में इसका अलाय, इसका दोस्त, और दोस्त कौन है? The Mizo National Front. Parties के नाम के आगे हमेशा द को लगाएं। कह रहे रिस्पेक्टिवली क्रमशः असम के अंदर बीजेपी और इसका अलाई जो है मिजोरम में मिजो नेशनल फ्रंट। और कह रहे दोनों ही स्टेट्स एक हिस्सा हैं, पार्ट हैं, और किसका? नॉर्थ ईस्टर्न डेमोक्रेटिक अलायंस का, इस पूरी पार्टी का। कह रहे जिसके ऑफ विच असम के जो चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा है ना, वो फाउंडर कन्वीनर हैं, जो कि इस पूरे मोर्चे के संस्थापक भी हैं और इस मोर्चे को आगे बढ़ाते हैं। तो दोनों स्टेट्स में एक ही पार्टी की सरकार है ऑलमोस्ट, फिर भी दोनों के सीएम आपस में लड़े हुए हैं। असम और मिजोरम की वर्ब है आर गवर्नड और आर। पहली वर्ब है पैसिव में, दूसरी वर्ब है एक्टिव में, बीच में एंड लगा हुआ है। असम चीफ मिनिस्टर की वर्ब है इज। एक कॉन्सेप्ट मैं आपको करवाऊंगा और एक कॉन्सेप्ट मैं आपसे पूछूंगा। देखो यहाँ पे आर कॉमन है, दोनों वर्ब्स में आर आ रहा है, लेकिन फिर भी हमने आर को दूसरी बार लिखा है, रिपीट किया है। इसके पीछे क्या रीज़न है? कई बार करवा चुका हूँ आपको ये रीज़न में, कब कब हेल्पिंग वर्ब्स को रिपीट करना होता है, तो ज़रूर से बताना जिन लोगों को याद हो। आ, अब जो कॉन्सेप्ट मैं आपको करवा रहा हूँ वो आप देखो फटाफट से, फाइंड और फाउंड के बीच का डिफरेंस। देखिए फाउंड का मतलब होता है स्टैब्लिश करना, किसी चीज़ की स्थापना करना, और फाइंड का मतलब होता है किसी चीज़ को ढूंढना, डिटेक्ट करना।
दोनों में कंफ्यूजन इसलिए आती है क्योंकि फाउंड, फाउंडेड, फाउंडेड और फाइंड, फाउंड, फाउंड ऐसे चलती हैं वर्ब्स। तो फाउंड इसकी फर्स्ट फॉर्म और फाइंड की सेकंड फॉर्म फाउंड एक जैसी हैं, तो इसी वजह से दोनों वर्ब्स में कंफ्यूजन आती है। कंफ्यूजन दूर कैसे होगी? सेंटेंस का मीनिंग जाने, किसी चीज़ की स्थापना की बात हो रही है या किसी चीज़ को ढूंढने की बात हो रही है, उसी हिसाब से सही वर्ब को सही फॉर्म में यूज़ करें। जैसे three ships have been sent to find या फाउंड द मिसिंग प्लेन। तीन शिप्स को जो भेजा जा चुका है फाइंड या फाउंड करने के लिए, गुमे हुए प्लेन को खोजने के लिए, मिसिंग प्लेन को। देखो खोजने की बात हो रही है, फाइंड करने की बात हो रही है, तो आप यहाँ पे टू के बाद में फाइंड की फर्स्ट फॉर्म को यूज़ करेंगे, to find, to find the missing plane. अब आप ये भी बोल सकते हो सर फाइंड की सेकंड फॉर्म फाउंड होती है तो यहाँ पे वो क्यों नहीं लगी, टू लग गया ना। टू के बाद में 99% केसेस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, बेयर इन्फिनेटिव को यूज करते हैं, तो to find the missing plane. और वैसे ही माइक्रोसॉफ्ट वॉज फाउंड या फाउंडेड बाय बिल गेट्स, माइक्रोसॉफ्ट की संस्थापना बिल गेट्स के द्वारा की गई थी। अब देखो यहाँ पे स्थापना की बात हो रही है, वॉज के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए, तो फाउंड की थर्ड फॉर्म फाउंडेड को यूज करूंगा और यहाँ लिखूंगा was, was founded by Bill Gates. समझ गए? चलिए, जिन लोगों को पता हो जरूर से बताना आर को दो बार क्यों लिखा हुआ है। देखते हैं कितने लोगों को याद है ये वाला कॉन्सेप्ट। आगे बढ़ते हैं। कह रहे the political and bonhomie, the political bonhomie should have allowed the respective chief ministers to tamp down border tensions and to return to the status quo through joint fact finding teams involving the administrative officials in maintaining the peace over the border issue. कह रहे दोनों, इस वर्ड को मैं थोड़ा सा येलो कलर दे दूं, हाँ, कह रहे जो पॉलिटिकल बोनमी है, जो सियासी, जो राजनीतिक खुशमिजाजी है, दोस्ताना है आपस का, कह रहा उसने अलाउ करना चाहिए था। शुड प्लस में हैव प्लस में वर्ब की third form, structure of lost opportunity. कह रहे आपस की राजनीतिक खुशमिजाजी को अलाउ करना चाहिए था रिस्पेक्टिव चीफ मिनिस्टर को टैम्प डाउन करने में बॉर्डर के टेंशन्स को, इधर और उधर दोनों तरफ के चीफ मिनिस्टर को कम करने में, नरम बनाने में, डी एस्केलेट करने में, टैम्प डाउन करने में बॉर्डर के तनाव को, और रिटर्न करने में स्टेटस को की तरफ। स्टेटस को का मतलब होता है पुरानी सिचुएशन, जहाँ पे आप अपने घर में थे, हम अपने घर में हैं, जहाँ पे आपस में कोई भी विवाद नहीं है। और ये काम होना कैसे था? ये होना था थ्रू जरिए जॉइंट फैक्ट फाइंडिंग टीम्स के। ऐसी टीम्स जो है इन्वेस्टिगेट करती हैं और फैक्ट्स को फाइंड करती हैं, और वो टीम्स जो इन्वॉल्व करती हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स को, बाबुओं को, अफसरों को, और किस काम में, मेंटेन करने में पीस को बॉर्डर इश्यू के ऊपर। तो ऐसा होना चाहिए था, दोनों पार्टियां आपस में बातचीत करती, खुश मिजाजी से जो है पूरे मामले को सुलझाती, बॉर्डर की टेंशन को कम करती, जॉइंट इन्वेस्टिगेशन करवाती, दोनों तरफ के जो पुलिस वाले हैं या बड़े बाबू ऑफिसर हैं उस इन्वेस्टिगेशन टीम में होते, बॉर्डर पे पीस बनी रहती है ना, पूरा इश्यू सुलझ जाता। तो ऐसा होना चाहिए था, समझ गए। बोनमी की वर्ब शुड हैव अलाउड, बोनमी आपको मैं बता चुका हूँ, खुश मिजाजी, एमिकेबिलिटी, जीनियलिटी। टैम्प डाउन एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है कम करना, सप्रेस करना, लिमिट करना, किसी चीज़ की इंटेंसिटी को कम करना है ना, टैम्प डाउन। चलिए आगे बढ़े।
कह रहा है हाँ, instead both chief ministers have been exchanging allegations on Twitter seeking the intervention of Union Home Minister Amit Shah and using videos to tell a story that suited their version of events. A farcical means of communication. कह रहे बजाय इसके दोनों चीफ मिनिस्टर जो हैं वो एक्सचेंज कर रहे हैं, हैव बीन एक्सचेंजिंग एलिगेशंस को, आरोपों को ट्विटर के ऊपर। इसके बजाय ऐसी फैक्ट फाइंडिंग टीम बनाने की बजाय या खुशमिजाजी दिखाने के बजाय दोनों के सीएम एक दूसरे को जो है ट्विटर पे जो है बुरा भला जो है सुना रहे हैं। अब ये काम कैसे कर रहे हैं? सीक करते हुए, चाहते हुए, मांगते हुए दखल अंदाजी को, इंटरवेंशन को होम मिनिस्टर अमित शाह की, और यूज़ करते हुए वीडियोस को बताने के लिए, टेल करने के लिए एक ऐसी कहानी जो अपने अपने वर्जन को सूट करे। असम वाला अपना वर्जन बता रहा है, मिजोरम वाला अपना वर्जन बता रहा है पूरे इवेंट्स का। तो ऐसा काम हो रहा है बजाय इसके। कह रहे ये जो ट्विटर वाला जो पूरा मामला है ना, ये एक फार्सिकल मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है, अपने आप में बहुत ही वाहियात मीन्स है कम्युनिकेशन का। अगर आपको कुछ बताना है तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करो, ट्विटर पे क्या बताना होता है किसी को, है ना, वीडियो दिखा करके आप जो है अपनी सच्चाई को बयान कर रहे हो। समझ गए? सेंटेंस की स्ट्रक्चर्स देखो, बहुत सारे वर्ड्स आए हैं। चीफ मिनिस्टर्स की वर्ब है have been exchanging, present perfect continuous tense में। जब कोई काम पास्ट में भी हो रहा हो और आज भी चालू है होना, उसको आप इसी तरीके से बताते हो, हैव बीन, हैज़ बीन जो है प्लस में वर्ब की आईएनजी फॉर्म। एलिगेशंस का मतलब होता है ब्लेम, एक दूसरे पे आरोप। जब ट्विटर के, जब ये चीफ मिनिस्टर एक्सचेंज कर रहे थे एलिगेशन को, उसी वक्त ये सीक भी कर रहे थे और यूज भी कर रहे थे वीडियोस को। ये सीकिंग और using present participle simultaneous action है, इनके एक्सचेंज करने के साथ में ये दोनों काम भी जारी थे। सीक एक ट्रांजिटिव वर्ब है, इसलिए इस इंटरवेंशन लिखा इसने बाद में अपने सीक के बाद में कभी भी फॉर ना लगाएं। दैट की वर्ब है सूटेड, स्टोरी के लिए रिलेटिव प्रोनाउन है दैट। इस वर्ड को देखें फार्सिकल, देखिए ये वर्ड बना है समथिंग फुल ऑफ फार्स से। फार्सिकल मतलब समथिंग फुल ऑफ फार्स। अब फार्स क्या होता है? फार्स का मतलब होता है व्यंग्य, ऐसा कॉमिकल सटायर जिसमें कोई लॉजिक ना हो, एकदम रिडिकुलस और लुडिक्रस हो, बस हंसाने के लिए हो आपको। तो ये जो मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन ट्विटर है ना, ये भी अपने आप में इसका यूज़ भी जो है, इस्तेमाल भी जो है फार्सिकल है एक स्टेट के चीफ मिनिस्टर के द्वारा। एकदम लुडिक्रस है, एकदम एकदम बेहुदा है, है ना, बिना लॉजिक का है, फार्सिकल। चलिए आगे बढ़ें। कह रहे this also occurred just days after both chief ministers along with others met with Mr. Shah to discuss the resolution of interstate border disputes. कह रहा है ये चीज़ साथ ही साथ ये चीज़ अकर हुई है, ये पूरी घटना अकर हुई है कुछ ही दिनों के बाद, जस्ट डेज आफ्टर, जब दोनों चीफ मिनिस्टर जो हैं कई दूसरों के साथ में मिले थे अमित शाह से, मिस्टर शाह से डिस्कस करने के लिए रेजोल्यूशन को इंटर स्टेट बॉर्डर डिस्प्यूट्स के। तो कह रहे थोड़े दिन पहले तो अमित शाह से इनकी मुलाकात हुई है, बावजूद उसके इस पूरी घटना का होना बड़ा ही दुखद है। दिस की वर्ब है अकर्ड, चीफ मिनिस्टर्स की वर्ब है मैट। सिंपल सेंटेंस है।
कह रहे the unfortunate loss of lives has led to hardened stances, with Mr. Sarma announcing that Assam would deploy 4,000 commandos to guard its border. Even as Mizoram Chief Minister Zoramthanga has maintained that the casualties followed from Assam police action. कह रहे जो अनफॉर्चुनेट लॉस ऑफ लाइफ्स है ना, जो ये बहुत ही दुर्भाग्यवश लोगों की जान गई है, कह रहे लीड टू कर गया ये चीज़, ये हमें आगे ले गई है और किसकी तरफ, और भी कड़े स्टांसेस की तरफ, और भी कड़ी पोजीशन की तरफ। दोनों तरफ के सीएम जो है और जो है कड़े कदमों को उठाने का, उठाने की बात कर रहे हैं। अब देखो कैसे हो रहा है, के साथ ही विद मिस्टर शर्मा के अनाउंस कर देने के कि आसाम डिप्लॉय करेगा, आसाम काम पे लगाएगा, आसाम जो है छोड़ देगा 4000 कमांडो को अपने बॉर्डर पे इसको गार्ड करने के लिए। और यहाँ तक कि जबकि इवन एज मिजोरम के जो चीफ मिनिस्टर है जोरमथंगा, उन्होंने मेंटेन किया है कि ये सारी जो कैजुअलिटी है ना ये फॉलो की है आसाम पुलिस के एक्शंस की वजह से, मिजोरम की वजह से नहीं हुआ, जो भी हुआ है आसाम पुलिस की वजह से ही हुआ है, ऐसा जोरमथंगा का कहना है। समझ गए? तो दोनों जो है तना तनी में आ गए हैं दोनों के सीएम्स। अनफॉर्चुनेट लॉस की वर्ब है हैज लेड टू, स्टांस का मतलब होता है पोजीशन, मुद्रा। अ, आसाम की वर्ब है वुड डिप्लॉय, चीफ मिनिस्टर जोरमथंगा की वर्ब है हैज मेंटेन्ड, कैजुअलिटीज की वर्ब है फॉलोड। अब देखने वाले वर्ड्स देखना, स्टांस मैंने आपको बता दिया है ना, कैजुअलिटी एक वर्ड है फैटेलिटी, एक वर्ड है कैजुअलिटी। कैजुअलिटी और फैटेलिटी में एक, एक स्लाइड सा डिफरेंस है। कैजुअलिटी में डेथ्स भी आती हैं और इंजरीज भी आती हैं, बट फैटेलिटी में सिर्फ डेथ आती है। इन दोनों वर्ड्स के बीच में आपको कई बार कंफ्यूजन होगी क्लोज व्लोज टेस्ट में, तो फ़र्क ये से करना आपको। अगर इंजर्ड की बात भी कर रहे हो तो कैजुअलिटीज़ में जोड़ दो, सिर्फ मौतों की बात कर रहे हो तो सिर्फ बोलो आप जो है फैटेलिटीज़। बढ़े आगे चलो। कह रहा है sectarian tribalism has been the bane of the northern eastern states, with underdevelopment acting as a catalyst in complicating knotty issues over land and water issues in the region. ये अंडर डेवलपमेंट को येलो कलर देते हैं। कह रहा है सेक्टेरियन ट्राइबलिज्म जो है ना, ट्राइबलिज्म का मतलब होता है आदिवासीवाद, आदिवासीवाद। भाई हम ये आदिवासी हैं, हम इस ट्राइबल जो है कास्ट के हैं, आप उस ट्राइबल कास्ट के हो, उस ट्राइबल जो है कम्युनिटी के हो। और सेक्टेरियन का मतलब होता है अपने अपने सेट की बात जब आप करते हैं, अपने अपने पाले की बात करते हैं, अपने अपने पक्ष की बात करते हैं। तो कह रहे हैं आदिवासियों के बीच का जो झगड़ा है ना, आदिवासियों के बीच का जो सेक्टेरियन जो मुद्दा है, कह रहा है वो हैज़ बीन, वो रहा है, क्या रहा है, कर्स रहा है, बेन रहा है, अभिशाप रहा है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स का। तो पूरे नॉर्थ ईस्ट में आदिवासियों के अलग अलग कम्युनिटीज़ के बीच में शुरू से झगड़ा रहता आया है। अब देखो ये काम कैसे हुआ है, अंडर डेवलपमेंट के विकास ना होने के एक्ट करने के साथ ही, और कैसे एक मोटिवेटर के तौर पे, कैटलिस्ट के तौर पे, और किसमें कॉम्प्लिकेट करने में और ज़्यादा पेचीदा बनाने में इस नोटी इशू को, इस कॉम्प्लिकेटेड इशू को, और इशू है लैंड और अदर इश्यूज का इस रीजन के अंदर। तो ट्राइबलिज्म तो वहाँ पे है ही, आदिवासीवाद तो वहाँ पे है ही, साथ ही साथ वहाँ पे जो विकास नहीं होता है, अंडर डेवलपमेंट है, उस विकास की वजह से लोग और ज़्यादा मोटिवेटेड होते हैं कि इस मुद्दे को और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड बनाएं, और ज़्यादा लड़ाई करें। समझ गए? अब आओ सेंटेंस को देखने वाली वर्ड्स देखो इसमें। सेक्टेरियन एक एडजेक्टिव है, ट्राइबलिज्म आपका सब्जेक्ट है, हैज़ बीन आपकी वर्ब है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। जब जब आपके पास कोई वर्ब ना हो, आपको एक लिंक वर्ब चाहिए हो, तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हैज़ प्लस में बिन को यूज़ करते हैं। ट्राइबलिज्म मैंने आपको बता दिया ना, ट्राइबलवाद, हम ये ट्राइबल हैं, आप वो ट्राइबल हैं, हम इस कम्युनिटी के हैं, आप उस कम्युनिटी के हैं। बेन का मतलब होता है अभिशाप, इसको कर्स बोलते हैं, स्कर्स बोलते हैं, ट्रबल बोलते हैं, अभिशाप बोलते हैं। नोटी हर वो चीज़ है जो कॉन्ट्रोवर्शियल हो या कॉम्प्लिकेटेड हो। नॉट का मतलब होता है गांठ, है ना, नोटी मतलब गंठीला। हर वो चीज़ गंठीली होगी, नोटी होगी, जो स्मूथ नहीं होगी, कॉन्ट्रोवर्शियल होगी, कॉम्प्लिकेटेड होगी। कैटालिस्ट हर वो चीज़ है जो मोटिवेट करे आपको किसी काम को करने के लिए। कह रहा there is no sure shot and quick solution possible to the border disputes between various states without a spirit of give and take and a civic engagement brokered by the union government. अब बता रहा है इस डिस्प्यूट का हल क्या है। कह रहा है कोई भी श्योर शॉट और क्विक सोल्यूशन है ही नहीं, कोई भी पक्का और तेजी से आने वाला हमारे पास समाधान है ही नहीं जो पॉसिबल हो इन बॉर्डर डिस्प्यूट्स का कई स्टेट्स के बीच में, और किसके बिना, बिना एक स्पिरिट के, बिना एक भावना के गिव एंड टेक की, और बिना एक सिविक अग्रीमेंट के, बिना एक नागरिक इंगेजमेंट के, जिसकी मध्यस्थता करे, ब्रोकरेज करे, जिसका एजेंट बने यूनियन गवर्नमेंट। तो यूनियन गवर्नमेंट की, सेंट्रल गवर्नमेंट की ब्रोकरिंग के बिना, मीडिएशन के बिना, मध्यस्थता के बिना और एक गिव एंड टेक की भावना के बिना कोई सोल्यूशन इन बॉर्डर डिस्प्यूट्स का नहीं है। आखिर तो हम भारतीय ही हैं ना, अगर ये वाला गांव मिजोरम में आ गया या आसाम में आ गया, रहता तो इंडिया में ही है ना, तो ये गिव एंड टेक की भावना होनी चाहिए और सेंट्रल गवर्नमेंट को बीच में आना चाहिए। समझ गए सेंटेंस को? सब्जेक्ट आपका सोल्यूशन, वर्ब आपके इज, देर से क्लोज शुरू हो रहा है इसलिए वर्ब के बाद में सब्जेक्ट को रखा गया है। यहाँ पे सॉल्यूशंस लिखा होता तो यहाँ पे आर होता, वर्ब का देर से कोई कनेक्शन नहीं होता, है ना। ब्रोकर्ड मतलब मीडिएटेड, सिविक मतलब नागरिक, गिव एंड टेक आप जानते हैं, श्योर शॉट मतलब पक्का, स्पिरिट का मतलब है इंटेंशन या भावना। कह रहा but for that to happen government should first not condone violence of any kind and should restrain partisans engaging in such activities in their respective states. कह रहा लेकिन इस चीज़ के लिए, फॉर दैट टू हैपन, इस काम के होने के लिए सबसे पहले सरकार को कंडोन्स नहीं करना चाहिए, सरकारों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए वायलेंस को, किसी भी तरह की हिंसा को ऑफ एनी काइंड। और सरकारों को शुड रिस्ट्रेन, देखो शुड दूसरी बार अपने आप मान लेंगे आप यहाँ पे, सरकारों को रिस्ट्रेन भी करना ही चाहिए, कंट्रोल भी करना चाहिए उन पार्टीशंस को, उन गैंग्स को, उन सेक्ट्स को, उन पालों को जो इंगेज करते हैं इस तरह की एक्टिविटीज़ में अपनी अपनी स्टेट्स के अंदर। तो सरकारों को समझना चाहिए कि इस, इस तरह के ग्रुप्स को हमें बिल्कुल भी बढ़ावा नहीं देना है और वायलेंस को तो नज़रअंदाज करना चाहिए ही नहीं।
समझ गए? गवर्नमेंट्स की दो वर्ब है, शुड कंडोन और शुड रिस्ट्रेन. दूसरी बार शुड को हमने नहीं लिखा है। कंडोन का मतलब होता है किसी चीज़ को टॉलरेंस दिखाना, किसी चीज़ को नज़रअंदाज कर देना कि होता है तो गलत होगा लेकिन ठीक है, चलो हो रहा है तो हो रहा है। इसको आप turn a blind eye to be something बोलते हैं और turn a deaf ear to be something बोलते हैं। ये टू हमेशा लगाना है, है ना, यहाँ पे फोर या कुछ और मत लगाना, यहाँ पे टू ही आएगा, ये इडियम ऐसे ही चलती है। चलिए, पार्टीशन होते हैं जिलेट्स, सेक्ट्स, अपने अपने पाले, ये हमारा मिजोरम, ये हमारा आसाम है ना, ये पार्टीशंस होते हैं, ऐसे गैंग्स या ग्रुप्स को बोलते हैं पार्टीशंस। कह रहा है a resort to one upmanship will only prolong the disputes and harden stances. कह रहा है एक रिसोर्ट जो है ना, रिसोर्ट का मतलब होता है आप किसी प्लान को अपनाते हो, किसी रास्ते को अपनाते हो। कह रहे जो अपनाने का काम है ना इस रास्ते को, और कौन से रिसोर्ट को, कौन से रास्ते को, जो है वन अपमैनशिप का, इसको हिंदी में बोलते हैं तू डाल डाल में पात पात। कह रहे डाल डाल में पात पात वाले रास्ते को जो अपनाने का जो काम है ना, तू डाल डाल में पात पात, ये महज लंबाई करेगा इस पूरे डिस्प्यूट को और ज़्यादा हार्डन करेगा दोनों के स्टांसेस को, पोजीशंस को। एक आदमी को दोनों में से ढलना पड़ेगा और दोनों ढल जाएं तो और भी अच्छा है। ये डाल डाल में पात पात वाली बात ना करो, हमने चार हज़ार लगा दिए तुम आठ हज़ार सोल्जर लगाओगे, ऐसे कुछ होने वाला नहीं है। समझ गए? रिसोर्ट की वर्ब है will only prolong and will harden. दूसरी बार विल को नहीं लिखा गया, दो वर्ब्स हैं एंड कंजंक्शन से जुड़ी हुई हैं। वन अपमैनशिप मतलब आप बैक एंड फोर्थ कंपटीशन करते हो, टू डाल डाल मैं पात पात, तू इतना करेगा तो चलो मैं इतना आपको करके दिखाता हूँ। इसको गेम्समैनशिप भी बोलते हैं पॉजिटिव फॉर्म में। चलिए, प्रोलॉन्ग मतलब लंबा करना। कह रहा the home ministry must ensure that the Assam Mizoram border situation is first subject to de-escalation and steps taken to return to the status quo that prevailed before the skirmishes begin in October 2020 with the cooperation of respective states. कह रहा है जो होम मिनिस्ट्री है इसको इंश्योर करना चाहिए, पक्का करना चाहिए दैट वो ये कि ये जो सिचुएशन की है ना, जो बॉर्डर की असम मिजोरम के, ये पहले सब्जेक्ट होती है डी एस्केलेशन के। पूरी सिचुएशन जो है सबसे पहले अधीन होती है, सब्जेक्ट होती है, गुजरती है डी एस्केलेशन के प्रयासों से। डी एस्केलेशन मतलब चीज़ों का नरम बनना, तनाव का कम होना। और स्टेप्स को टेक किया जाता है, क्यों स्टेप्स को क्यों टेक करना है? रिटर्न टू करने के लिए स्टेटस को की तरफ, पुराने हालातों की तरफ, जो हालात प्रिवेल करते थे, जो हालात चलन में थे, और कब कब से पहले, बिफोर द स्कर्मिशेस बिगेन, इससे पहले कि ये झड़प शुरू हुई। और कहाँ पे? अक्टूबर 2020 में, पिछले साल। और ये काम कैसे करना है? कोऑपरेशन के साथ में करना है, सहयोग के साथ में करना है, दोनों ही रिस्पेक्टिव स्टेट्स के, असम और मिजोरम के। एक बार रिपीट कर देता हूँ, होम मिनिस्ट्री को पक्का करना ही चाहिए कि ये सिचुएशन जो है सबसे पहले डी एस्केलेशन के अधीन होती है, डी एस्केलेशन से सब्जेक्ट टू होती है, वहाँ से गुजरती है, और स्टेप्स को उठाया जाता है ताकि वो रिटर्न टू करे पूरा मामला स्टेटस को की तरफ, और वो स्टेटस को जो कि चलन में था इससे पहले कि झड़प शुरू हुई 2020 के अंदर, अक्टूबर के अंदर। और ये काम करना है सहयोग और कोऑपरेशन के साथ में रिस्पेक्टिव स्टेट्स के।
समझ गए? ऐसे बनाए सेंटेंस। मिनिस्ट्री की वर्ब है मस्ट इंश्योर, सिचुएशन की वर्ब है is, steps are taken, steps are taken, ये सेंटेंस गलत है, बीच में आर होना चाहिए, लेकिन इसने इज जो है ना इज, इसको यहाँ पे आर मान लिया है। अब कैसे मान लिया, गलत बात है, यहाँ पे स्टेप्स आर टेकन होना चाहिए पैसिव वॉइस में, है ना। अगर आप एसएससी बैंक के स्टूडेंट हो तो यहाँ पे आर को लगाना आपको पड़ेगा। दैट की वो प्रिवेल्ड, स्टेटस को के लिए आया है। प्रिवेल का मतलब होता है चलन में होना, प्रेवलेंस, प्रेवलेंट होना किसी चीज़ का। स्कर्मिशेस की वर्ब है बिगेन। और इसमें देखने वाला कुछ है, सब्जेक्ट टू हमने दो दिन पहले ही किया, तीन दिन पहले, किसी भी चीज़ के अधीन होना, किसी भी चीज़ से गुजरना। Mutual funds are subject to market risk, mutual funds market risk के अधीन होते हैं, है ना, किसी चीज़ से गुजरते हैं। चलिए सिंपल आर्टिकल है, छोटा सा आर्टिकल है, फटाफट से बढ़ेंगे अपने क्विज की तरफ, ज़्यादा मुश्किल था नहीं। जो भी स्ट्रक्चर्स थी, जो भी ग्रामर रूल्स थे, मैंने आपको डिटेल में बता दिए हैं। अब फटाफट अप्लाई करो इस क्विज पे। फाइंडर और फाउंडर के बीच का डिफरेंस बताओ। आप कब शुड के बाद में हैव लगाते हो, हैज लगाते हो, हैड लगाते हो और फिर वी वन लगाते हो या वी थ्री लगाते हो। ये पूरी लॉस्ट अपॉर्चुनिटी की स्ट्रक्चर क्या है, इसको आपको सेकंड क्वेश्चन में अप्लाई करना है। To choose to ignore an evil और मिसडीड, इसके लिए वन वर्ड क्या लगाओगे, समझ गए ना। किसी चीज़ को नज़रअंदाज करने के लिए गलत चीज़ को कौन सा वन वर्ड यूज़ करोगे, वन में करोगे, कॉन्डाउन करोगे, क्या लगाओगे। लास्ट में आपको मिलेंगी दो एरर्स, अब मैं बता दूंगा तो आप फटाफट पकड़ लोगे, है ना, इसलिए आपको खुद से पकड़ना है। इस पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको मिलेंगे इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में। फर्स्ट कमेंट में डाल रहा हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड करें, फर्स्ट कमेंट से चेक करें और अपना स्कोर मुझे ज़रूर से बताएं आपको कितने मिले आउट ऑफ फाइव, है ना। आपका डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आपको याद है, अगर आप सीएम होते दोनों में से किसी भी एक स्टेट के तो मामले को कैसे हैंडल करते, जरूर से तीन सेंटेंस में बताना है आपको। मुलाकात होगी अगली ऑडियो में, वीडियो में। Until then signing out.